नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी के बिहार के सबसे बड़े न्यूज चैनल में। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, tejaswi yadav की पार्टी का ऐलान, होली से पहले बन सकती है tejaswi yadav की सरकार। महागठबंधन की सरकार में tejaswi yadav को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई जा सकती है। आरजेडी ने साफ तौर पे कहा कि गृह मंत्री के संकेत से साफ है कि बिहार की सरकार गिरने वाली है। साथ ही साथ आज की बड़ी खबर में पांच मिनट के अंदर विस्तार से बताएंगे कि बिहार के अंदर पीएमसीएच को हिंदुस्तान समेत एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल बनाने की तैयारी शुरू। और साथ ही साथ आपको बता दें कि सात साल के अंदर हॉस्पिटल को पूरी तरीके से तैयार कर लिया जाएगा। जीडीपी का मतलब गैस, साथ ही साथ पेट्रोल और डीजल, इन सभी चीजों के दाम तेजी से बढ़ रहे हैं, जिसको देखते हुए विपक्ष ने साफ कहा है कि सरकार डीजल और पेट्रोल और साथ ही साथ lpg सिलेंडर की कीमत लगातार बढ़ा रही है। यादव का ऐलान, कहा कि बिहार में रुपेश हत्याकांड मामले में किसी आंख के सितारों को बचाने की प्रयास कर रही है नीतीश सरकार। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ऋतुराज ओरिजिनल हत्यारा तो नहीं हो सकता, इसको लेकर के भी बेहद बड़ी खबर आ रही है। वहीं आपको बता दें कि बिहार में एक बार फिर से हाथरस वाला मामला दोहराया गया है। मोतिहारी के अंदर नेपाल की बच्ची के साथ गैंगरेप कर और साथ ही साथ पुलिस प्रशासन का ऑडियो वायरल, तो इसको लेकर के भी बेहद बड़ी खबर आ रही है। साथ ही साथ आज की एक और बड़ी खबर, कृषि कानूनों को लेकर किसानों ने सड़क जाम किया और साथ ही साथ tejaswi yadav और राजद का समर्थन मिल गया है किसानों को, तो इसको लेकर के भी बेहद बड़ी खबर आ रही है। सभी खबरों को एक एक कर विस्तार से बताएं, उससे पहले इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करें, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। हमारे हौसले को बढ़ाने के लिए इस वीडियो को लाइक करना आपका फर्ज है। आइए बढ़ते हैं आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज की ओर। जी आपको बता दें कि महाराष्ट्र के अंदर शिवसेना पर तंज कसते हुए जी बिहार का मामला सामने ला दिया और कहा कि जी बिहार में मेरी सीटें ज्यादा आई, उसके बाद में भी एनडीए का चेहरा मैंने नीतीश कुमार को माना। जी आपको बता दें कि गृह मंत्री जी amit shah ने साफ साफ शब्दों में यह बात कह दिया कि हम अपनी जनादेश को बदलने का काम नहीं करते हैं, हम सफेद पोश हैं और कोई भी बात वादा करते हैं उसे निभाना भी जानते हैं। अगर हमने चुनाव लड़ा था नीतीश बाबू के चेहरे पर तो हमारी ज्यादा से ज्यादा सीटें भी आई, तो मैंने अपनी पार्टी के मुख्यमंत्री ना बनाकर मैंने जेडीयू के मुख्यमंत्री यानी नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बनाने का कार्य किया।
इससे साफ है कि मेरी छवि साफ है और हम और प्रधानमंत्री मोदी मिलकर, जी हां आपको बता दें कि amit shah ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ बैठक कर इस बात का निर्णय हुआ कि जेडीयू ही अपनी पार्टी के मुख्यमंत्री बनाएगी। हालांकि ये बात को लेकर जेडीयू एक तरफ जहां पर समर्थन दे रही है और जेडीयू के नेताओं ने कहा कि इस बात सही है, नीतीश कुमार जी ने कहा था कि बीजेपी अपनी मुख्यमंत्री पद की शपथ किसी व्यक्ति को दिलाए, लेकिन ज्यादा सीटों को आने के बाद में भी बड़े भाई की भूमिका में रहने वाली बीजेपी हमारी समर्थन की थी। लेकिन आरजेडी ने कहा कि यह समर्थन दरअसल साफ साफ शुभ संकेत है कि अब यह सरकार ज्यादा दिनों तक चलने वाली नहीं है। राजद की ओर से कहा गया कि गृह मंत्री amit shah जिस तरीके के बयान दिए, इससे क्या लगता है कि अब बिहार में एनडीए की सरकार बच जाएगी? हमें तो नहीं लगता है कि यह सरकार बचेगी, ऐसा साफ तौर पे आरजेडी ने कह दिया है। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। जी आपको बता दें कि जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत हुई और मौत को पुलिस प्रशासन ने भी स्वीकार किया। जहां पर एक तरफ जहां अवैध तरीके से बिकने वाले शराबों पर सरकार शिकंजा लगाना चाहती है, तो दूसरी तरफ आपको बता दें कि पूरी तरीके से शराब कारोबारी शराब को बेचने में लगे हुए हैं। लेकिन अब हद हो गई, जहरीली शराबों को बेचा गया, लोगों ने विरोध किया, ग्रामीण जनता ने विरोध किया, तो पुलिस प्रशासन का एक वीडियो वायरल हुआ, जिस वीडियो में पुलिस प्रशासन यह कहते हुए बचने की कोशिश कर रहा है कि हम तो गिरफ्तार कर जेल तो भेज ही देते हैं, लेकिन कोर्ट के यहां से छूट कर आ जाता है। कैमूर जिले में जी आपको बता दें कि दो व्यक्ति की शराब पीने से मौत हो गई और इस बात की पुष्टि पुलिस प्रशासन ने ही की कि दो व्यक्ति की जो मौत हुई है जहरीली शराबों को पीने से हुई है। हालांकि पांच लोग गंभीर रूप से हैं और उनका प्राइवेट निजी जी हां अस्पताल में इलाज चल रहा है। जल्दी से जल्दी स्वस्थ होने के लिए इलाज कराया जा रहा है। लेकिन आपको बता दें कि जहरीली शराब को बेचने का सिलसिला जारी है, जहां पर नीतीश बाबू की सुशासन की सरकार इस बात को कह रही है कि अगर किसी भी प्रकार का शराब बिहार के अंदर मिलता है तो उसको और उस जगह को, मिलने वाले जगह को नीलाम किया जाएगा, जिससे अवैध तरीके से बेचने वाले कारोबारियों पर शिकंजा लगाया जा सके। तो अवैध तरीके से बेचने वाले शराब कारोबारियों का अब हौसले को सलाम कीजिए, क्योंकि जब इस बात को पुलिस प्रशासन ने स्वीकार कर लिया कि हम तो गिरफ्तार कर जेल के शिकंजों के अंदर डाल ही देते हैं, लेकिन कोर्ट ने अगर उन्हें छोड़ देती है इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। कोर्ट अगर उन्हें छोड़ती है तो कोर्ट से फरियाना चाहिए लोगों को। यह बेहद बड़ा शर्मनाक घटना, जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत और सुशासन सरकार इस बात का दावा कि संपूर्ण शराबबंदी बिहार के अंदर है। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। रुपेश हत्याकांड में पप्पू यादव, जाप पार्टी के पप्पू यादव ने ऐलान किया, कहा कि रोडरेज के मामले में रुपेश हत्याकांड नहीं हुआ, किसी आंख के सितारों को और बड़े लोगों को बचाने की साजिश है। ऋतुराज की पत्नी ने कहा कि जब लंगा कर हमें मारने की कोशिश की जा रही थी, उस समय मेरे पति ने सभी गुनाहों को एक्सेप्ट कर लिया। क्या किसी मर्द के सामने उसकी पत्नी की कपड़ा उतारा जाए और इन सभी चीजों को किया जाए तो क्या गुनाह कबूल नहीं करेगा उसका पति? इस बात को लेकर पक्ष और विपक्ष दोनों ही सड़कों पर चले आए हैं। और साथ ही साथ आपको बता दें कि पक्ष के ही कुछ नेताओं ने कहा कि रोडरेज का मामला नहीं हो सकता और विपक्ष की सभी लोगों ने वो तेजस्वी हत्याकांड की सीबीआई जांच हुई, इस बात की मांग पप्पू यादव ने साफ साफ कह दिया। कहा कि नीतीश बाबू अगर चाहते हैं कि इस मामले में सही तरीके से जांच हो तो सीबीआई जांच होना चाहिए। हमने अक्सर देखा है कि रोडरेज मामले में ज्यादातर कोई व्यक्ति उसी दिन एक्शन मोड में आकर जी आपको बता दें कि गोलियों से भून देता है, लेकिन इस मामले में तो एक महीने बाद तक उसका गुस्सा वैसे ही रहा और ऋतुराज जिस व्यक्ति को इस मामले में फंसाया गया है वो व्यक्ति को सिर्फ और सिर्फ इसलिए बलि का बकरा बनाया गया कि जो रोडरेज का मामला दिखाकर आंख के सितारों को बचाया जा सके। पप्पू यादव ने यह भी कहा कि इस मामले को सीबीआई से जांच अगर नहीं कराया गया तो इस सड़कों पर उतरेंगे और रुपेश हत्याकांड का खुलासा करेंगे। रुपेश हत्याकांड रोडरेज मामले में नहीं हुई, रोडरेज मामले से हटकर हुई और इस बात को लेकर रुपेश के घर वाले भी संकेत दे रहे हैं। रुपेश के घर वालों ने भी कहा कि रोडरेज का मामला तो नहीं है। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। आरजेडी समर्थकों के लिए बेहद ही बड़ी खुशखबरी है। अगर आप भी आरजेडी समर्थक है तो आपको इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करना चाहिए। जी हां, आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव, जी हां, आपको बता दें कि पूर्व रेल मंत्री और साथ ही साथ पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव की रिहाई की मांग शुरू हो गई है। दरअसल चारा मामले में, जी हां, चारा घोटाले में लालू प्रसाद यादव सजा याफ्ता है और लालू प्रसाद यादव की रिहाई की मांग शुरू हो गई है। राष्ट्रपति के पास एक लाख से ज्यादा चिट्ठियों को भेजा गया था। 4 फरवरी 2021 को चिट्ठियों को राष्ट्रपति के पास भेज दिया गया। हालांकि राष्ट्रपति अगर किसी भी प्रकार का संज्ञान लेते हैं तो हम पहले आपको बताएंगे। और 19 तारीख को लालू प्रसाद यादव को ज्यादातर उम्मीदें हैं कि जमानत मिल जाएगी। अगर लालू प्रसाद यादव को जमानत मिल जाती है तो दिल्ली एम्स हॉस्पिटल के अंदर से लालू प्रसाद अपने आवास पटना में आ सकते हैं, या फिर अगर उन्हें जमानत नहीं मिलती है तो फिर से उनको रांची भेजना पड़ेगा और रांची जेल में जाएंगे। तो बेहद ही बड़ी खबर है। लालू प्रसाद यादव को ज्यादातर आपको बता दें कि रिहाई मिल सकती है, इस मामले में रिहाई मिलने की पूरी उम्मीद जग गई है। तो इसलिए आपको वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना चाहिए। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी खबर की ओर। जी हां, नीतीश कुमार ने आज बड़ा ही खुशी का दिन है नीतीश कुमार के लिए, और उन्होंने जो बात का ऐलान किया इससे बिहार के लोगों के लिए काफी कुछ मिलने वाला है। बिहार के लोगों को बता दें कि देशवासियों को और बिहार के लोगों को मुख्यमंत्री ने एक बेहद ही बड़ा सौगात दे दिया है। साफ तौर पे बोले तो एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल, जी हां, सबसे बड़ा हॉस्पिटल बनाने की जो तैयारी है, पांच हजार चौवन सौ बासठ बेडों के लिए इस अस्पताल को बनाया जाएगा और साथ ही साथ पीएमसीएच हॉस्पिटल के अंदर होने वाले सभी सुधारों को किया जाएगा। हालांकि इसमें सात साल का समय लग सकता है। इस हॉस्पिटल की खास बात यह भी है कि इसमें हेलीपैड भी रहेंगे, एयर एम्बुलेंस की सुविधाएं भी रहेंगी और बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज इस हॉस्पिटल के अंदर हो सकेगा। बीमारी अगर कैंसर हो, किडनी ट्रांसप्लांट हो या इत्यादि इत्यादि भारी से भारी बीमारी, उसका भी इलाज हो सकेगा। और साथ ही साथ ये पाँच हजार यानी चौवन सौ बासठ सीटों का एक बेहद ही बड़ा हॉस्पिटल होगा। इस हॉस्पिटल में एयर एम्बुलेंस समेत सभी सुविधाओं को उपलब्ध कराए जाने की मुख्यमंत्री की ओर से पूरी तैयारी है। हालांकि एक और बड़ी खबर आपको बता देते हैं जो जेडीयू की ओर से ही निकल कर आ रहा है। जेडीयू की ओर से एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर निकल कर आ रही है। जेडीयू की ओर से जो कुछ नियम लागू किए गए हैं और मुख्यमंत्री की ओर से कुछ नियम लागू किए गए हैं, अगर आपको उसके उल्लंघन करते हैं तो आपको किन किन चीजों में फंसना पड़ सकता है, आप समझ लीजिए। जेडीयू की ओर ये सबसे पहला कानून, अगर आप किसी भी मामले में आप कुछ भी सोशल मीडिया पर अफवाह फैलाने की कोशिश करते हैं तो एक बड़ा नियम लागू किया गया। साथ ही साथ अगर आपके घर में शराब मिलता है तो आपके घर को नीलामी किया जाएगा। इसी महीने में इस भी कानून को लागू किया गया। सड़कों पर अगर आप या किसी भी व्यक्ति को लेकर उतरते हैं तो आप इसमें दोषी पाए गए तो सरकारी नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा। आज के इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।